चलिए तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट जो आपके मैथमेटिक्स के कॉन्सेप्ट को बूस्ट कर सकता है। तो अगर आप इसमें देखेंगे कि एक सीक्वेंस दिया हुआ है, ठीक है, इस तरह का सीक्वेंस, इसका हम नाम दे दिए हैं क्या, एस नाम दे दिए हैं। देख पा रहे हैं कि वन है, टू है, फोर है, एट है, सिक्सटीन है और थर्टी टू है। तो अगर आप देखेंगे इसमें तो हो क्या रहा है, वन में टू मल्टीप्लाई किया गया तो क्या आया है, टू, और टू में टू मल्टीप्लाई किया गया है तो आया क्या, फोर, और फोर में टू मल्टीप्लाई किया गया तो आया है क्या, एट, और एट में टू मल्टीप्लाई किया गया तो आया सिक्सटीन। इसी तरह से सो ऑन ये चलते जा रहा है, ठीक है। तो अगर देखा जाए कि अगर हम इन सभी का ऐड किया जाएगा, ऐड करेंगे, जोड़ेंगे तो क्या आने वाला है, तो सिंपल सी बात है कि सर ये एस का जो वैल्यू आने वाला है ये काफी ज्यादा बड़ा वैल्यू आने वाला है। आप ऐसा फील कर सकते हैं कि ये कहाँ तक है कोई पता नहीं, तो इन्फिनाइट आने वाला है, ठीक है। इसका सम कीजिएगा तो क्या आएगा, इन्फिनाइट आएगा। अब इसका जरा देखिए कुछ कॉन्सेप्ट जो हम बताने की कोशिश कर रहे हैं कि इसका आंसर क्या देता है वो देखते हैं यहाँ से। तो चलिए ठीक है, यहाँ से हम सॉल्व करते हैं इसको। S is equal to, इसी को हम दोबारा लिखते हैं one plus two plus four plus eight plus sixteen plus thirty two. अब क्या करते हैं, हम कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ से हम सभी में टू क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं। तो ये s is equal to one को ऐसे ही रहने दे रहे हैं और यहाँ से हम सभी में टू क्या कर रहे हैं, कॉमन ले रहे हैं। चलो यहाँ से टू कॉमन ले रहे हैं, इस पार्ट में, इस पार्ट में, इन सभी पार्ट में क्या कर रहे हैं, टू कॉमन ले रहे हैं। तो क्या आएगा, टू कॉमन लेने पर यहाँ वन बचेगा, फोर में टू कॉमन लिया तो क्या बचेगा, टू, फिर यहाँ से क्या फोर बच जाएगा, यहाँ से एट, यहाँ से सिक्सटीन, ये आगे भी है अगर आप ध्यान दीजिएगा तो, ठीक है। तो अगर आपने देखा कि यहाँ से हम सभी में क्या किए हैं, टू कॉमन ले लिए हैं, बाकी आगे थर्टी टू में अगर टू मल्टीप्लाई करते हैं तो फिर कितना आएगा, अरे सिक्सटी फोर भी आएगा। तो समझो कि यहाँ पर ऑलरेडी क्या है आपका थर्टी टू है, बाकी ये कंटिन्यू है, एंडिंग नहीं हुआ है। तो अगर आप ध्यान दीजिएगा तो s is equal to one plus two, और अगर आप इस पूरे पार्ट को देखते हैं, इस पूरे पार्ट को देखते हैं तो एक्चुअल में क्या आ चुका है, ये आपका क्वेश्चन ही आ चुका है, बोले तो एस ही आ चुका है। अगर आप देखेंगे तो ये पूरा वैल्यू एस ही है, क्योंकि इसमें भी वन है, टू है, फोर है, एट है, सिक्सटीन है, थर्टी टू है, आगे भी सिक्सटी फोर है, ऐसे चलते जाएगा ये। तो ये देखेंगे पूरा पूरा वैल्यू क्या आ चुका है, एस आ चुका है। तो हम क्या कर सकते हैं कि इसके जगह पर ये पूरे वैल्यू क्या रख सकते हैं, एस। तो यहां से क्या हो गया, एस, तो टू एस। अब ऐसा करो कि एस रहने दो और इस टू को इधर कर दो तो क्या आ जाएगा यहाँ से? Minus two s is equal to क्या हो जाएगा? वन। अगर आप एस में टू एस घटाते हैं तो क्या मिलेगा आपको? माइनस एस मिल जाएगा। इसलिए एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? वन। और माइनस को उधर भेजेंगे तो क्या होगा? एस इज इक्वल टू क्या? Minus one. अब यहाँ पर सोचने वाली बात है कि बोल रहा है कि एस का वैल्यू क्या आने वाला है? Minus one. अगर हम इसको सिंप्लीफाई किए हैं, सॉल्व किए हैं, तो एस का वैल्यू क्या आ रहा है? माइनस वन आ रहा है। क्या पॉसिबल है? अरे ऐड होकर के यहाँ देख रहे हैं कि ऑलरेडी जब वन है और वन में टू ऐड हो रहा है, फोर ऐड हो रहा है, तो ये वैल्यू नेगेटिव में कैसे जा सकता है? लेकिन हमने आपको हम क्या किया, प्रूफ कर दिया कि एस का वैल्यू क्या आ रहा है? माइनस वन। इसका मतलब इस कॉन्सेप्ट में कहीं ना कहीं गलती है, तो उस गलती को ढूंढा जाए, है ना? तो गलती कहाँ है?